सो फ्रेंड्स मध्य प्रदेश शासन में संविदा कर्मचारियों के लिए बहुत ही अच्छी खुशखबरी की बात यहाँ पर रहने वाली है। मुख्यमंत्री द्वारा सभा में घोषणा यहाँ पे कर दी गई और बहुत सारे ऐलान यहाँ पे किए गए। और जैसे कि देखिए यहाँ पे लिखा है, संविदा कर्मियों पर मेहरबान सरकार, खत्म होगा सालाना अनुबंध, अनुकंपा और ग्रेजुटी की मिलेगी सुविधाएँ। तो जो कॉन्ट्रैक्ट आप लोगों का रहता था संविदा कर्मियों का, तो ये ख़त्म होगा। और जो भी अनुबंध है, आप लोग बॉन्डेड वर्क करते थे तो बॉन्ड आप लोगों का यहाँ पे ख़त्म होगा और अनुकंपा नियुक्ति भी मिलेगी और रिटायरमेंट के टाइम ग्रेजुटी और स्वास्थ्य बीमा की सुविधाएँ और अवकाश सैलरी सभी को लेकर जो है बहुत ही अच्छी खुशखबरी यहाँ पे मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत संविदा कर्मियों के लिए रहने वाली है। तो चलिए पूरा आर्टिकल मैं आपको यहाँ पे रीड करके बता देता हूँ। तो सबसे पहले जो मेन हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं जिसमें लिखा है मुख्यमंत्री द्वारा संविदा कर्मियों के लिए की गई घोषणा। तो क्या क्या घोषणा है कि संविदा कर्मचारियों को नेशनल पेंशन स्कीम का लाभ मिलेगा। तो पेंशन की सुविधा है, एनपीएस की सुविधा है, ये आप लोगों को ये बेनिफिट मिलने वाला है। मध्य प्रदेश के जो कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयज़ हैं, संविदा कर्मी हैं। इसके बाद स्वास्थ्य बीमा योजना का लाभ, तो जो यहाँ पे हेल्थ इंश्योरेंस जो है स्कीम, इसका भी आपको बेनिफिट मिलेगा। इसके साथ साथ संविदा कर्मचारियों की अनुकंपा नियुक्ति, तो यदि कोई संविदा कर्मचारी या फिर संविदा पर कार्यरत कोई कर्मचारी देहांत हो जाता है किसी न किसी कारणवश, तो उसके परिवार को जो है उसको उसकी ज्वाइनिंग दे दी जाएगी, उसकी जॉब उसको ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। तो इस चीज़ को अनुकंपा नियुक्ति बोलते हैं। तो इस चीज़ का भी बेनिफिट संविदा कर्मचारियों को मिलेगा। इसके बाद रिटायरमेंट पर ग्रेजुटी, तो ये फैसिलिटी भी आपको मिलने वाली है। संविदा महिला कर्मियों का मातृत्व अवकाश, तो ये फीमेल जो एम्प्लॉयज़ हैं कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे वर्क कर रही हैं, तो आपको मैटरनिटी लीव्स का ये भी आपको प्रावधान इसमें यहाँ पे रहने वाला है। अब मध्य प्रदेश के जितने भी कॉन्ट्रैक्चुअल वर्कर्स हैं, फीमेल यहाँ पे जो महिला कर्मी है, तो आपको मैटरनिटी लीव्स भी इसमें आपको यहाँ पे दी जाएंगी। इसके साथ साथ लिखा है नियमित कर्मचारियों के समान अवकाश, तो जो रेगुलर बेसिस पे जो एम्प्लॉयज़ हैं मध्य प्रदेश शासन में, और इक्वल आपको जो है सैलरी दी जाएगी, किसके इक्वल दी जाएगी, और रेगुलर के बराबर दी जाएगी संविदा वाले जितने भी एम्प्लॉयज़ यहाँ पे वर्क कर रहे हैं। इसके साथ लिखा है नियमित पदों पर भर्ती पर 50% रिजर्वेशन, तो जो नियमित पद निकाले जाएंगे, जैसे कि आपको मालूम है कि एमपी ग्रुप 5 और जैसे कि देखिए group 1, group 2, group 3, group 4, तो ये वैकेंसी निकाली जाती हैं ग्रुप 5, ये सभी वैकेंसी स्वास्थ्य विभाग की या फिर पैरामेडिकल की या फिर हम लोग कहें अन्य जितने भी डिपार्टमेंट है मध्य प्रदेश शासन में, तो रेगुलर बेसिस पे जितनी भी वैकेंसी निकलती हैं, अब यहाँ पे जो प्रावधान है संविदा वाले जितने भी यहाँ पे अप्लाई करेंगे, आपको आपकी ज्वाइनिंग में और आपके रिजल्ट में या फिर मैं कहूँ आपके सिलेक्शन में 50% जो है अब आपको यहाँ पे रिजर्वेशन मिलने वाला है। और ये 50% रिजर्वेशन जो है अब ये स्कीम आपको ये फॉलो यहाँ पे होगा।
तो ये एक अच्छी यहाँ पे बात है कि 50 परसेंट रिजर्व जो है सीट्स यहाँ पे संविदा कर्मचारियों के लिए अलग से निकाली रखी जाएंगी। संविदा कर्मचारियों पर केस दर्ज वापस किए जाएंगे। तो आंदोलन के दौरान, हड़ताल के दौरान जो केस यहाँ पे दर्ज हुए थे पुलिस द्वारा, तो वो सारे केस वापस लिए जा रहे हैं। इसके बाद हड़ताल के समय कटा हुआ वेतन भी वापस होगा। तो स्ट्राइक्स जो भी हड़ताल है तो उस समय आप लोगों का वेतन जो भी कट हुआ था तो वो वेतन भी आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो ये बहुत ही अच्छी खुशखबरी के बाद संविदा कर्मचारियों के लिए यहाँ पर रहेगी और यहाँ पे सभी चीज़ों का जो है प्रावधान है और इसमें हेल्थ सर्विसेज का ध्यान आप लोगों के लिए यहाँ पर रखा गया। अनुकंपा नियुक्ति तो ये आप लोगों को इसमें यहाँ पर रखी गई। साथ ही साथ सैलरी बराबर आपको मिलेगी और जो भी आपकी लीव्स हैं ये भी आपको बराबर मिलेगी। महिलाओं के लिए मैटरनिटी लीव्स ये भी अलग से इसमें आप पे दी जाएगी और केस वापस आप लोगों के किए जाएंगे और जो भी आपका वेतन कटा था, सैलरी आप लोगों की कटी थी, वो भी इसमें आपको वापस यहाँ पे कर दी जाएगी। तो ऐसे ऐसे करके सभी तरीके का जो है आप लोगों को यहाँ पे बेनिफिट दिया जाएगा। और इसमें एक पैराग्राफ है, वो मैं आपको यहाँ पे पूरा रीड करके बता दूंगा, जिसमें लिखा है, मुख्यमंत्री ने कहा कि अनुबंध की प्रक्रिया समाप्त की जाएगी, तो बॉन्ड आप लोगों का ख़त्म हो जाएगा। संविदा पे काम करते थे आप लोग, तो बॉन्ड अब आपका यहाँ पे नहीं है। इन संविदा कर्मचारियों को नेशनल पेंशन स्कीम का लाभ भी मिलेगा, तो एनपीएस की सुविधा मिलेगी। स्वास्थ्य बीमा योजना का लाभ भी इन कर्मियों को मिलेगा। तो जो हेल्थ सर्विसेज हैं और पॉलिसीज़ हैं, हेल्थ सर्विसेज पॉलिसीज़, बीमा इंश्योरेंस, तो ये भी आपको मिलेगा। संविदा कर्मचारियों की अनुकंपा नियुक्ति की जाएगी, रिटायरमेंट पर ग्रेजुटी दी जाएगी, नियमित पदों पर 50% रिजर्वेशन, नियमित कर्मचारियों के समान अवकाश दिया जाएगा। विशेष रूप से मातृत्व अवकाश तो मैटरनिटी लीव मिलेगी। इनको नियमित कर्मचारियों के समान सुविधा दी जाएगी और इन कर्मचारियों का हड़ताल के समय कटा हुआ वेतन भी वापस होगा। और ऐसा यहाँ पे देखिए मुख्यमंत्री ने लिखा, आंदोलन शब्द अब इतिहास बन जाएगा, ऐसा मुख्यमंत्री ने कहा। तो ये संविदा कर्मचारियों के लिए मध्य प्रदेश के जितने भी कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे यहाँ पे जो वर्कर्स हैं, आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है, अच्छी खुशखबरी रहने वाली है। सभी लोगों को आप लोगों को इस वीडियो को शेयर आपको यहाँ पे कर देना है। जितने भी कॉन्ट्रेक्चुअल वर्कर्स हैं सभी को आपको ये वीडियो को शेयर कर देना है, ये गुड न्यूज़ है। और इस वीडियो को लाइक जरूर करना अगर इन्फॉर्मेशन पसंद आई। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, इसी तरीके से आगे की जानकारी भी कवर करेंगे। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें। मध्य प्रदेश शासन हर अपडेट इसी तरीके से आगे भी पाते रहें। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.